ओके गाइस, मैं इस वीडियो में आप लोगों को कुछ नया बात बताऊंगा और सिखाऊंगा। अभी देखिए, बहुत दिन से मतलब NRC का जो बायोमेट्रिक है, NRC का बायोमेट्रिक आप लोग कैसे रिजेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में मैं दो तरीके बताऊंगा, जिस तरीके को करने के बाद आप लोगों को हंड्रेड एंड टेन परसेंट श्योर में भी आप लोगों को जो बायोमेट्रिक है वो रिजेक्ट कर दे और आप लोगों का नया आधार बना सकते हैं। देखिए, मैं आपको बता दूं, और बताने से पहले और एक बात मैं क्लियर कर दूं, वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, ठीक है, तो पूरा वीडियो को वॉच करें। बिना वॉच करे आप लोग अगर आ, मैं जो प्रोसेस में पहले बताऊंगा तो पहले आप लोग वहाँ से वहाँ पे डायरेक्ट आप लोग जाके मेल लिख के टाइप करके सेंड कर देंगे तो आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा। एक है मेल थ्रू, एक है ईमेल के थ्रू, ठीक है, दूसरा है आप लोगों का एक कंप्लेन के थ्रू। मैं आपको बताऊंगा पहले जो है कंप्लेन के थ्रू कैसे आप लोग NRC का जो ये है आप लोग कंप्लेन कैसे दर्ज कर सकते हैं उसके बारे में पहले आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। तो NRC का बायोमेट्रिक जो आधार कार्ड नहीं मिल रहा है, देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है, मतलब इस नंबर नाइनटीन फोर्टी सेवन पे कॉल करो, उसका बाद यहाँ से रिजेक्ट कर दी जाएगी, अदरवाइज जो भी है मतलब बता रहा है इतने दिन से। तो क्या है, बहुत आदमी का जो आधार कार्ड है नहीं हो पा रहा है। तो NRC का टाइम में बहुत सारा ऐसा है जो बायोमेट्रिक किया है अभी तक मतलब भुगत ही रहा है, मतलब बार बार एनरोलमेंट सेंटर जाओ और बार बार रिजेक्ट हो रहा है आपका NRC का जो के लिए, जो आप लोगों का जो NRC के लिए जो आप लोगों का आधार कार्ड बनाने के लिए बार बार एनरोलमेंट सेंटर जाते रहते हैं और क्या है एनरोल करके तो आ जाते हैं, उसके बाद क्या है दस पंद्रह दिन बाद आप लोगों को मैसेज आता है जो टेक्निकल रीजन या फिर जो भी है ब्ला ब्ला कुछ ना कुछ रीजन दिखाता है। तो आप लोग क्या करेंगे, मैं इस वीडियो में पूरा गाइड की तरह आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। और आ, मैं अब एक करने के बाद आप लोग पूरा वीडियो को वॉच करें, उसके बाद ये करें, ठीक है। तो मैं पहले आप लोगों को ले चलता हूँ जो है आधार बायोमेट्रिक जो अनलॉक करके रखा हुआ है, ठीक है, और आप लोग कैसे बायोमेट्रिक को अनलॉक करें। यहाँ पे देखिए बहुत सारा क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। आप लोग ये क्वेश्चन अगर इसमें से अगर आप लोगों का है तो आप लोग कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, पहले आप लोगों को आ जाना है, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं U I D U I D I G O V dot in, ठीक है। U I D I G O V dot in जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जो आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे आने के बाद देखिए यहाँ पे पहले आ गया माय आधार। आप लोग Mobile से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर Mobile से आप लोगों को नहीं कर पाए, देखिएगा आप लोग अगर एक काम करेंगे Mobile से अगर आप लोग यूज़ करें तो आप लोग क्रोम ब्राउजर का यूज़ करें। तो जो साइड में है जाने के बाद एक कॉर्नर पे ऐसा एक थ्री डॉट आएगा, थ्री डॉट पे जाने के बाद आप लोगों का डेस्कटॉप मोड आएगा नीचे, और डेस्कटॉप मोड पे सिलेक्ट करके आप लोग कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहले आ गया आधार, दूसरा आ गया अबाउट, और एकदम सीधे आ जाना है यहाँ पे कॉन्टेक्ट एंड सपोर्ट पे, ठीक है। और मेरा जो क्वेरी है, मुझे कंप्लेन एक फाइल करना है, जो मेरा NRC का बायोमेट्रिक है वो मेरा रिजेक्ट नहीं हो रहा है। तो क्या है, मुझे यहाँ पे जाना है, ठीक है, कंप्लेन है फाइल, ठीक है।
ठीक है, कंप्लेन फाइल आने के बाद यहाँ पे मुझे कुछ रेफरेंस प्रोवाइड किया गया, ठीक है, कंप्लेन कैसे फाइल करते हैं उसके बारे में। यहाँ पे मुझे एनरोलमेंट आईडी चाहिए होगा या फिर आधार कार्ड जहाँ से किया है वो डिटेल मुझे चाहिए, ठीक है। पहले आप लोगों को क्या है, यू I D है, जो एनरोलमेंट नंबर होता है, एनरोलमेंट नंबर आप लोगों को यहाँ पे पुट कर देना है, ठीक है। उसके बाद क्या है, डेट, जो एनरोलमेंट आप लोगों ने जिस डेट को किया रहा, मान के चलो दो हज़ार उन्नीस में किया, सोलह में किया, जो भी है NRC का टाइम में आप लोगों ने जिस टाइम पे आप लोगों ने एनरोलमेंट किया, वहाँ पे देखिएगा दो दो नंबर दिया हुआ है, एक है ए आर एन, ठीक है, ए आर एन वाला आप लोगों को लेना ही नहीं है, जो आप लोगों का एनरोलमेंट आईडी होगा वो एनरोलमेंट आईडी आप लोग यहाँ पे प्रोवाइड करें, ठीक है। इस जगह पे एनरोलमेंट आईडी प्रोवाइड करें, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे, एक डेमो के थ्रू मैं आपको दिखाने वाला हूँ अभी। तो यहाँ पे आप लोग डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लीजिएगा, sorry date and time select कर लीजिएगा। उसके बाद जो कैंडिडेट का नेम है अच्छी तरह से यहाँ पे नेम फिल करिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो Mobile नंबर दिया हुआ था वो Mobile नंबर आप लोग फिल करिएगा। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का पोस्टल कोड, ठीक है, जो जिस हिसाब से आप लोगों का पोस्टल का डिटेल रहता है, ठीक है, जो बायोमेट्रिक करने के टाइम में जो आप लोगों ने पिन कोड आप लोगों ने डाला होगा, पोस्टल का मतलब होता है पिन कोड, वो आप लोग यहाँ पे प्रोवाइड करिएगा। जो आप लोगों का विलेजेस है वो आप लोग विलेज अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। सिर्फ विलेज ही नहीं है, आप लोग को टाउन सिटी जो भी है दे सकते हैं। उसके बाद क्या है, जो मेरा कंप्लेन है, कंप्लेन दो तरह की होगी, एक है NRC Biometric रिगार्डिंग, ठीक है, दूसरा है आ, जो मेरा आधार कार्ड जनरेट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो वो उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को आने के बाद कैप्चर एक फिल कर देना है, ठीक है, सॉरी या कैप्चर नीचे फिल करना है। यहाँ पे आप लोगों का जो रिटर्न आप लोग मतलब किस किस लिए आप लोग मतलब बैठा हुआ है, मतलब आप लोगों का एनरोलमेंट नहीं हो रहा है, तो उसके बारे में आपको दो तीन वर्ड यहाँ पे एक सौ पचास कैरेक्टर के अंदर डालना है। देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा मतलब एग्जाम्पल के लिए मैंने दे के रखा हुआ हूँ, ठीक है, यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैं आप लोगों के सामने मैं दे के रखा हूँ। देखिए मैं इतना टाइप कर दे के मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे कॉपी करके यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोगों का जो भी है, यहाँ पे जो वेरिफिकेशन कोड होगा, मतलब कैप्चर जो है यहाँ पे फिल करके सबमिट कर देना है। देखिए यहाँ पे करने के बाद क्या है ना, मैंने दो तीन बार मैंने ये किया था, देखिए क्या है, मुझे यहाँ पे कुछ दिक्कत आ रहा था, जैसे कि देखिए यहाँ पे x M L format detail मतलब कुछ आ रहा है, मतलब एक बार मैं कंप्लेन सबमिट करते हो नहीं रहा है, मतलब चार पांच बार करने के बाद hundred and ten percent submit होगा, क्योंकि ये जो वेबसाइट है, वेबसाइट में हैवी ट्रैफिक रहता है, तो इसीलिए क्या है डायरेक्टली सबमिट नहीं हो पाता है कभी कभी। और देखिए उसके बाद कभी कभी ऐसा भी फील आता है टेक्निकल रीजन, मैंने दो तीन बार मैंने किया है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैं अपना वाला मैं एक बार किया रहा, मैं देखिए करने के बाद दो तीन बार करने के बाद यहाँ पे मेरा जो है मैंने कंप्लेन फाइल कर दी थी, ये मेरा कंप्लेन नंबर है, ठीक है। और यहाँ पे टोल फ्री नंबर से आप लोग इसका डिटेल आप लोग जान सकते हैं। और यहाँ पे जो you I D A का जो वेबसाइट में जो आप लोगों का मेल I D दिया हुआ है वो उस मेल पे भी आप लोग मेल मेल करके आप लोग Complaint Status आप लोग जान सकते हैं, ठीक है। और अदरवाइज आप लोगों का यहाँ पे जाने के बाद देखिए, अगर आप लोगों का मतलब ये निकल गया, कंप्लेन I D निकल गया, आप लोग कैसे चेक करेंगे इसका कंप्लेन डिटेल। आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करने के बाद कॉन्टैक्ट सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद complain check your complaint status, ठीक है, जो आप लोगों ने कंप्लेन दी थी यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद एक नया पेज पे आपको रीडायरेक्ट करके लेके जाएगा, ठीक है। रीडायरेक्ट करने के बाद वहाँ पे आप लोगों को मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आधार का स्टेटस जो है आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जो कंप्लेन आईडी है, यहाँ पे कंप्लेन आईडी आप लोगों को पुट कर देना है। आधार जो कंप्लेन आईडी है यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। पेस्ट करने के बाद जो कैप्चर है कैप्चर फिल करके आधार स्टेटस चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसी हिसाब से आप लोगों का जो कंप्लेन है कंप्लेन एक दे सकते हैं और स्टेटस भी जान सकते हैं। मैक्सिमम आप लोगों का इसमें टाइम लगता है पंद्रह से तीस दिन तक का आप लोगों का टाइम आता है। अभी मैं आपको दिखाता हूं जो आप लोग मेल करेंगे, ठीक है। मेल किसको करना है, जो अदर दूसरा प्रोसेस जो है वो प्रोसेस कैसे है, मतलब ये हो गया कंप्लेन वाला प्रोसेस, आप लोग कंप्लेन करके भी रिजॉल्व कर सकते हैं, जो आपका प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम रिजॉल्व भी कर सकते हैं। और दूसरा जो प्रोसेस है वो आप लोग ईमेल, अपने जो मेल आईडी है मेल आईडी से आप लोग ईमेल भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपको मेल करना है। देखिए ये मुझे एक फ्रेंड ने मुझे सेंड किया था थोड़ी देर पहले, जान पहचान का है इसीलिए मैंने उससे मैंने ले लिया था। जो ये मेल पे सेंड करने के बाद होता है, बोल रहा है कंफर्म नहीं हो, हो भी सकता है, ठीक है। फिर भी मैं आपको बता दूं क्योंकि मैंने मेल किया है, मेल करने के बाद एक दो का मतलब ये हो ही गया है, मतलब कंप्लेन जो मैंने मेल करने के बाद, और दोनों एक ही साथ मैंने दोनों किया था, जैसे भी कंप्लेन भी एक ही किया था और मैंने मेल भी किया था। उसके बाद जो NRC का बायोमेट्रिक है, बायोमेट्रिक प्रोसेस में था या फिर जो भी है वो कंप्लीट सॉल्व हो गया था उसका प्रॉब्लम। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पे राइट ए मेल लिखा क्या है, write a mail below the mention details at sorry below mention address and with A R N and with A R N number, U I D A acknowledgement number copy और NRC ड्राफ्ट। आपको क्या क्या लेना है पहले आप लोगों को एक मेल पे टाइप करना है, और मेल कैसे टाइप होता है उसके बारे में मैं आपको दिखाऊंगा। दिखाता हूँ। पहले आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए, ए आर एन नंबर, आप लोगों का जो ए आर एन नंबर है ए आर एन नंबर, उसके बाद आ गया आपका आधार एक्नॉलेजमेंट नंबर कॉपी, उसके बाद आ गया NRC का ड्राफ्ट, ठीक है। ये तीनों डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। और उसके बाद आप लोगों को मेल करना है, ये जो मेल एड्रेस है इस मेल एड्रेस पे आप लोगों को मेल कर देना है, ठीक है। ईमेल कर देने के बाद मेल एड्रेस जो है किस एड्रेस पे डिलीवर्ड होगा, इस एड्रेस पे डिलीवर्ड होगा। The deputy secretary and home political department G O V dot Assam, Janata Bhavan, C M back third floor, Dispur zero six. इस जगह पे जो आपने मेल किया है इस जगह पे आप लोगों का मेल जाएगा। जाने के बाद क्या होता है, मेल को कैसे आपको देख सकते हैं, देखिए देखिए ऐसे आप लोगों को मेल एक टाइप करना है। टू पे ये पहले वाला तो आपका नाम रहेगा या फिर जो आपका मेल आईडी है मेल आईडी रहेगा।
यहाँ पे यहाँ पे आप लोगों को टू पे आप लोगों को जो मेल आईडी है, मेल आईडी आप लोगों को टाइप कर देना है और यहाँ पे लिख दीजिएगा reject my N R C biometrics, ठीक है। डियर सर and मैडम, जो आप लोगों को लेटर लिखना है, dear sir and madam type कर दीजिएगा। टाइप करने के बाद I biometric N R C for long time ago, इतना लिखने के बाद और साथ में क्या है, ये जो अटैच वाला आप लोगों को Mobile से कर रहा होगा तो ऐसा एक अटैच वाला ऑप्शन आएगा। यहाँ पे अटैच करके आप लोगों का NRC का NRC NRC और उसके बाद A R N A R N, उसके बाद आप लोगों का जो NRC का डिटेल है वो आप लोग डाल के मेल कर सकते हैं, ठीक है। मेल कर दीजिए। मेल करने के बाद दस पंद्रह दिन से तीस दिन के अंदर आप लोगों का जो बायोमेट्रिक है एक सौ दस परसेंट होगा, क्योंकि मैंने किया है इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अगर मैंने नहीं किया होता तो आपको नहीं बताता। करने के बाद मैंने दोनों तरीका ही अप्लाई किया और दोनों से कौन सी तरीका वर्क किया वो मुझे पता नहीं है, लेकिन दोनों तरीका मैंने यूज़ किया और दोनों तरीका करने के बाद मेरा जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो चुका है। तो I hope so मेरा हिसाब से मैं आप लोगों को बताना जरूरी समझता हूँ, क्योंकि दूसरों को भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है। जो भी जिस जगह से ऐसा प्रॉब्लम आप लोग फेस करिए, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डालिए, डाल के बताइए जो आप लोगों का प्रॉब्लम है और आप लोग कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो I hope so मुझे पता चलेगा आप लोग कहाँ कहाँ से मेरा जो वीडियो है वो आप लोग देखते हैं। तो आई मेरे हिसाब से मैं जितना हो सके मैं आप लोगों को हेल्प करने का कोशिश करता हूँ। वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को अच्छा लगा होगा प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और साथ में सब्सक्राइब वाला बटन है सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी वाला बटन भी दबा दीजिएगा, तो जो भी मैं नया वीडियो डालूंगा आप लोगों का एक पास पहुंचते रहे। तो I hope so video को देखने के बाद अच्छा लगा होगा। Bye bye, take care, tata.